एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस बहुत फेमस सवाल की जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को परेशान करता है, जो कि है कि हमें C++ सीखनी चाहिए या हमें जावा सीखनी चाहिए। अब उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास बहुत कम टाइम है और जिनको जल्दी जल्दी जवाब चाहिए, उनके लिए ये जवाब है कि अगर आपने सी C++ school के अंदर की हुई है, उसके अंदर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स आते हैं, यानी आपको वेरिएबल डिक्लेयर करने आते हैं, कंडीशनल स्टेटमेंट लिखनी आती है, आपको लूप्स लगाने आते हैं और फंक्शंस लिखने आते हैं, तो फिर आपको C++ के साथ कंटिन्यू करना चाहिए। लेकिन अगर आप programming की शुरुआत बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं तो फिर आपको जावा करना चाहिए। अब इसके पीछे के जो सारे रीजंस हैं वो इस वीडियो में बताए जाएंगे, दोनों लैंग्वेजेस के बेनिफिट्स बताए जाएंगे, दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं वो भी बताए जाएंगे और कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होते हैं प्लेसमेंट के बारे में, उनको भी हम एड्रेस करेंगे। तो इन दोनों की जो शुरुआत हुई थी वो उनकी फादर लैंग्वेज से हुई थी, जो कि थी सी। सी नाइनटीन एटीज़ में बहुत पॉपुलर होती थी, पर उसमें एक छोटी सी परेशानी थी, उसमें ना ऊप्स के कॉन्सेप्ट नहीं होते थे। ऊप्स जिन लोगों ने थोड़ा सा programming की हुई है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming सिस्टम्स होते हैं, यानी क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स उसके अंदर पढ़ाई जाती हैं। इसीलिए सी के बाद हमारे पास C++ आई, जो थी C with classes. C with classes का रीनेम करके उसको C++ कर दिया गया और उसके 10 साल बाद हमारे पास जावा आई। अब दोनों लैंग्वेजेस बहुत सिमिलर हैं, जावा और C++, दोनों प्लेसमेंट के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं, दोनों लैंग्वेजेस को कॉलेजेस में भी बहुत ज़्यादा पढ़ाया जाता है और दोनों लैंग्वेजेस के जॉब्स भी बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं। इन दोनों के अलग अलग यूज़ केसेस होते हैं इंडस्ट्री में। C++ ना हाई ट्रेडिंग जो फर्म्स करते हैं, यानी स्टॉक्स की ट्रेडिंग, उनकी एप्लीकेशंस वगैरह के लिए यूज़ होती है, और जावा हमारी बैक एंड डेवलपमेंट के लिए या ऐप डेवलपमेंट के लिए, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में ज़्यादा यूज़ होती है। अब दोनों के अपने अपने फ़ायदे हैं। अगर हम प्लेसमेंट्स की बात करें तो प्लेसमेंट्स के हिसाब से हमें सीखने पड़ते हैं डेटा स्ट्रक्चर्स और एल्गोरिदम्स, और उनको हमें करना पड़ता है प्रैक्टिस। वो दोनों ही इन दोनों लैंग्वेजेस में सीखने आसान है। पर जब भी हम programming लैंग्वेजेस की बात करते हैं ना, कुछ ऐसी लैंग्वेजेस होती हैं जिनको सीखना आसान होता है, जैसे पाइथन होगी, और कुछ ऐसी लैंग्वेजेस होती हैं जो बिगिनर्स के लिए सीखना हल्का सा मुश्किल होता है, जैसे कि हमारी C++ हो गई। तो जावा इन दोनों के बीच में लाई करती है जब हम लेवल ऑफ डिफिकल्टी की बात करते हैं। और शुरुआत में ना आपको बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज भी नहीं सीखनी चाहिए। क्यों? क्योंकि आप शुरुआत में अगर थोड़ी सी हार्डर लैंग्वेज सीखते हैं तो आगे जाकर शिफ्ट करने में दूसरी लैंग्वेज में हमें परेशानी नहीं होगी। और शुरुआत में बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लैंग्वेजेस में ही नहीं सीखनी चाहिए, क्योंकि उससे हम ऐसे काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स के साथ डील करते हैं जो प्रैक्टिकल लाइफ में हेल्प नहीं करेंगे। तो यही रीज़न है कि अगर हम एक प्योर बिगिनर हैं तो फिर पाइथन और C++ की जगह हमें सीखनी चाहिए जावा। लेकिन अगर हम ऑलरेडी C++ को सीख चुके हैं तो फिर हमें उसके साथ कंटिन्यू करना चाहिए। अब अगर दोनों लैंग्वेजेस के फ़ायदों की या डिफरेंसेस की अगर हम बात करें, C++ के अंदर कंपेटिटिव programming करना ज़्यादा आसान होता है।
ज़्यादा आसान या ज़्यादा बेनिफिशियल उसको कह सकते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि C++ का जो कोड होता है ना वो एग्जीक्यूशन के लिए कम टाइम लेता है, जो जल्दी जल्दी एग्जीक्यूट हो जाएगा तो आपका कम टाइम लगेगा कोड का, तो आपकी कंपेटिटिव programming के जो सॉल्यूशंस होंगे या अगर आपको रैंक लेना पसंद है कोडिंग टेस्ट में तो वो आपकी बेटर आ सकती है ऑनलाइन कॉन्टेस्ट में। अब वहीं दूसरी तरफ अगर आप java सीखते हैं तो आप साथ के साथ ऐप डेवलपमेंट सीखने में उससे आसानी होगी और आपके प्रोजेक्ट्स आप बना सकते हैं रेज्यूमे के लिए। अब इसमें सबसे पहला सवाल जो स्टूडेंट्स पूछते हैं वो ये कहते हैं अगर कंपेटिटिव programming के लिए C++ execution time कम लेती है तो फिर हम तो वही सीखेंगे क्योंकि कंपेटिटिव programming तो नेसेसरी है प्लेसमेंट के लिए। तो इसमें मैं एक चीज़ क्लैरिफाई कर दूं कि प्लेसमेंट के लिए किसी भी एक लैंग्वेज को सीखकर उसमें Data Structures एंड Algorithms अच्छे से करना नेसेसरी है। ऑब्वियसली हम डीएसए सीखेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस हमें बहुत सारे प्रैक्टिस करने हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर जाकर, पर कंपेटिटिव programming यानी हार्ड कोर programming जिसमें ऑनलाइन कॉन्टेस्ट होते हैं, हम यहाँ कंपनी के ऑनलाइन टेस्ट की बात नहीं कर रहे, यहाँ हम कॉन्टेस्ट की बात कर रहे हैं जिसमें आप एक अच्छी रैंक ला सकते हैं और बता सकते हैं कि हम ऐसे कोडर हैं वैसे कोडर हैं। तो उसमें अगर आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो फिर आपको C++ में जाना चाहिए, वरना डीएसए के लिए दोनों ही लैंग्वेजेस में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। और हमारी एक सजेशन होता है कि हमारी जो लैंग्वेज जिसके साथ हम शुरुआत कर रहे हैं programming सीखने का, वो कंपेटिटिव programming किस में आसान होगी या ओपन सोर्स किस में आसान होगी, वो मोटिवेशन नहीं होनी चाहिए। मोटिवेशन ये होनी चाहिए कि लैंग्वेज बहुत ज़्यादा सिंपल भी ना हो और बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी ना हो, ताकि हम अच्छे से सीख पाएँ। अब C++ को हमने बिगिनर्स के लिए थोड़ा सा मुश्किल सीखने के लिए क्यों कहा, क्योंकि C++ के अंदर पॉइंटर्स जैसे कॉन्सेप्ट होते हैं, उससे आपको मैन्युअली मेमोरी जो है एलोकेट डी एलोकेट करनी पड़ती है, जिसकी वजह से एरर्स बहुत सारे आते हैं। जबकि java के अंदर गार्बेज कलेक्टर जैसी फैसिलिटी है जो आपके लिए ये काम ऑटोमेटिकली कर दे। अब पॉइंटर्स एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो अगर किसी ने java के साथ शुरुआत की है तो उसको कुछ दिन लगेंगे बस सीखने में, तो आपको अननेसेसरीली बाकी डेटा स्ट्रक्चर सीखते टाइम उसके साथ डील नहीं करना पड़ेगा। बार बार जो मेमोरी लीक की एक इशू आता है पॉइंटर्स की वजह से, वो आपको टैकल नहीं करना पड़ेगा। तो आपका जो कोडिंग सीखने का प्रोसेस होगा वो हल्का सा यहाँ पर आसान हो सकता है। अब एंड में जो है मैं एक छोटा सा मैसेज देना चाहूँगी वो ये है कि इंडियन प्लेसमेंट्स में आप चाहे कोई भी लैंग्वेज सीख लें, फिर चाहे वो C++ हो, पाइथन हो या आपकी java हो, पर जब आप कंपनी के अंदर जाते हैं ना तो मेजॉरिटी चांसेस होते हैं कि आपको एक नई लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। तो वहाँ पर इस चीज़ का फ़ायदा होता है कि शुरू में अगर आपने पाइथन जैसी सिंपल लैंग्वेज सीखी थी जिसका कंपेटिटिव programming में भी बहुत ही नुकसान होता है क्योंकि बहुत स्लो होती है, तो आपको नई लैंग्वेजेस के कॉन्सेप्ट सीखने में परेशानी होगी। वहीं अगर आप C++ या java दोनों में से किसी एक के साथ शुरू कर रहे हैं तो आप डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स के साथ फेमिलियर ज़रूर हो जाएंगे। उसके बाद आप अगर कंपनी में जाके नई लैंग्वेज सीखते हैं तो वो सीखने में हमें परेशानी नहीं होगी, इनफैक्ट हमें काफ़ी आसान लगेगा क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं ना वो काफ़ी सारी लैंग्वेजेस में सेम तरीके से काम कर रहे होते हैं। तो आपको programming के बेसिक्स भी आ गए और आपकी प्लेसमेंट की भी तैयारी हो गई और जॉब में जाके भी आपको हेल्प मिल रही है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि C++ हमें कितनी आती है और java हमें कितनी आती है, और उस हिसाब से हम खुद के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं कि कौन सी लैंग्वेज हमें सीखनी है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.